नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सबने थंबनेल पे क्लिक किया और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप पारिवारिक लाभ योजना का स्टेटस चेक कर सकते हैं और कितने रुपए मिलते हैं, पूरी की पूरी जानकारी बताऊंगा, कितने दिन के अंदर आपको पैसा मिलता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देरी के। मेरा नाम है दुर्गेश पांडे, आप देख रहे हैं SMEAGOL PANDEY चैनल के माध्यम से लेटेस्ट अपडेट। तो फ्रेंड, स्टेटस चेक करने के लिए आपको सिंपली टाइप करना है पारिवारिक लाभ। आप गूगल क्रोम में जैसे सर्च करेंगे तो यहाँ पर मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट दे दूंगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है NFBS, इसका लिंक आप देख सकते हैं, इसको मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है फ्रेंड, जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद में आपके सामने विंडो रीडायरेक्ट होगी Samaj Kalyan Vibhag की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इसकी मैं आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे देता हूँ फ्रेंड्स। जैसा कि आप सभी को मैं बता दूं, इसकी वेबसाइट पे जब भी आप विजिट करेंगे तो ये करीब एक से दो मिनट लेता है रिसर्च होने में, अगर आपका नेट तो भी कितना भी तेज हो, लेकिन एक मिनट से तीस सेकंड या बहुत खींच के पचास सेकंड ये ले ही लेता है साइट ओपन होने में। उससे पहले मैं आपको फ्रेंड्स बता दूं कि तो देखिए हम इसमें ऑफिशियल वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो रहे हैं। उससे मैं पहले मैं आपको बता दूं, अगर किसी की एज 18 साल से उनसठ साल के बीच में अगर कोई व्यक्ति किसी दुर्भाग्यवश कारण उसकी मृत्यु हो जाती है, चाहे वो एक्सीडेंट से हो, चाहे किसी बीमारी से हो, चाहे दुर्घटना हो जाए या कहें फ्रेंड्स किसी को मार दिया जाए, अगर उसकी मृत्यु 18 से उनसठ साल के बीच में हुई होती है तो उसको जो है गवर्नमेंट की तरफ से तीस हजार रुपए की धनराशि प्राप्त की जाती है। अगर आप सभी को ये फॉर्म आवेदन करवाना है तो आप हमसे आवेदन करा सकते हैं, हम इस आपका जो पैसा है गारंटी से दिलवा देंगे। उससे पहले मैं आपको फ्रेंड्स बता दूं, हमने एक आवेदन किया है, उसका स्टेटस आपको चेक करने के लिए मैं आपको बताता हूं। इस पे आपको क्लिक करना है आवेदन पत्र की स्थिति। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पर इस पे आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में आपके सामने फिर से विंडो रीडायरेक्ट होगी और नए डैशबोर्ड पे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो देखिए उसके बाद में यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपने भरा है। उसके बाद में यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्रेंड रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है और रिसर्च पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में आपके सामने विंडो फिर से रिडायरेक्ट हो जाएगी और जिस भी व्यक्ति का आपने आवेदन करा है, यहाँ पर देखिए वित्तीय वर्ष 2019-20 लिखा है, तो इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, आपको इस पे ध्यान नहीं देना है। आप चाहे 19-20 का यहाँ पर दिखा रहा हो, अगर आपने फॉर्म 22 में भरा है या 21 में भरा है तो आपको स्टेटस चेक करने के लिए यही करना है। यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट लगता है, उसके बाद में दो तरीके से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, एक रजिस्ट्रेशन नंबर से, एक यहाँ पर अकाउंट नंबर से। तो हमने यहाँ पर रिसर्च पे क्लिक कर दिया है। रिसर्च पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने विंडो फिर से रिडायरेक्ट होगी और जो इनका डैशबोर्ड है वो भी आपका स्टेटस शो हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर जो फ्रेंड है इनका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर शो हो चुका है और इनका जो आवेदन हमने किया था तेईस एक दो हजार बाईस को रजिस्ट्रेशन किया था और आवेदन पत्र की स्थिति आप देख सकते हैं एसडीएम द्वारा कार्रवाई की स्थिति पेंडिंग। इसका मतलब फ्रेंड्स ये है कि हमने इनका फॉर्म आवेदन कर दिया है। अभी जो इसके डॉक्यूमेंट्स है वो अभी हमने Samaj Kalyan Vibhag में जमा नहीं किया है। जैसे ही Samaj Kalyan Vibhag में इस फॉर्म को हम जमा करेंगे उसके बाद में जो इनको तीस हजार रुपए की धनराशि वो प्राप्त हो जाएगी। और मैं आप सभी को बता दूं, अगर आपने फॉर्म भर दिया है, उसका आवेदन अभी तक आपको पैसा नहीं मिला तो आप हमें कमेंट कर सकते दीजिएगा, हम आपको बता देंगे कि आपका जो पैसा है कब तक आएगा। हो सकेगा तो हम आपका पैसा दिलाने में पूरी की पूरी मदद करेंगे। तो छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, आई होप, आशा करता हूं कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। तो जानकारी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, और फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट हुए तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर दीजिएगा। तब तक के लिए good bye friends and good luck friends.